तो इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप लोगों के बोर्ड्स रिजल्ट 2023 है वो कब आएंगे। सबसे पहली बात तो ये बता देता हूं कि जब भी आप हमारे कंटेंट को देख रहे हो तो मैं आपको बता देता हूं कि ये बिल्कुल रिसर्चेबल होते हैं और यहां मैं आपको बिल्कुल वैलिड प्रूफ के साथ सारी चीजें दिखा रहा हूंगा और मैं अपने मर्जी की बात नहीं कर रहा हूंगा, ये मैं आपको बिल्कुल क्लियर कर देता हूं। तो जो आप डेली के बेसिस पे परेशान हैं, आप यूट्यूब पे काफी सारे सीबीएसई अपडेट चैनल के डेली बेसिस पे वीडियो देख रहे हैं कि लीनियंट चेकिंग, खुशखबरी, ये सारी जितनी भी आपकी प्रॉब्लम्स है इनको हम आने वाले चार दिन में पूरी तरह से कर रहे होंगे। तो हर दिन शाम के चार बजे आपको एक एक वीडियोज मिल रही होगी आपके बोर्ड बोर्ड रिजल्ट से रिलेटेड, जिसको कि आप यहां से देख सकते हैं। और एक और बात बता दूं कि सैटरडे को, आने वाली सैटरडे को हम लोग करने वाले हैं रात के नौ बजे एक लाइव इंटरैक्टिव सेशन, जिसमें कि हम सब आप लोगों के रिजल्ट जो हैं उसको आपके स्कोर और एक्सपेक्टेड स्कोर के हिसाब से प्रेडिक्ट कर रहे होंगे। तो उसका लिंक मैं पिन कमेंट में डाल दूंगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं बोर्ड रिजल्ट सीबीएसई 2023 की। तो मैं आपको बता दूं कि मैंने रिसेंटली पांच छह आर्टिकल्स देखे हैं और उन पांच छह आर्टिकल्स को देखने के बाद ही मैं इस कंफर्मेशन पे आया हूं कि व्हाट इज एक्चुअली हैपनिंग. अगर आप यहां पर गौर से देखोगे तो आपको यह दिखेगा कि ये एक आर्टिकल है और किस वेबसाइट से ये मैं नहीं बता सकता हूं, क्योंकि इससे काइंड ऑफ वो वेबसाइट डिफेम हो सकता है, क्योंकि ये आर्टिकल्स हर 20 से 25 मिनट पे वो री अपडेट करते हैं। मैं आपको बताऊंगा कैसे। सबसे पहले तो यार ये सीबीएसई रिजल्ट 2023 के आर्टिकल में साफ साफ लिखा हुआ है कि ये जो है डिक्लेयर होंगे इन मई 2023। नाउ ये चीज मैंने हर जगह देखा कि हर जगह मेंशन्ड है इन मई 2023, लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि मई 2023 जो है वो 30 दिन का है भाई। तो मई 2023 में सबसे पहली तो ये थी कि कुछ लोगों ने बोला फर्स्ट वीक, कुछ लोगों ने बोला लास्ट वीक, कुछ लोगों ने बोला कि 15 मई के अराउंड। और मैंने भी अपने पर्टिकुलर चैनल पे बोला था कि 15 मई से पहले आपके रिजल्ट आ चुके होंगे, जिसकी बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन है। बट मैं आपको बता दूं कि यहां पर अगर आप इनका कंटेंट देखोगे तो यहां तक आपको दिखेगा, इसके बाद बस यही नॉर्मल सी चीज है, वही बार बार एक ही सेम रिपीटिशन होती है। एक चीज मैं आपको बता दूं कि आप लोगों के जितने भी एग्जाम थे ना, वो आपके मार्च इक्कीस और अप्रैल फाइव तक लास्ट एग्जाम्स चले हैं। इन दिस केस अगर अप्रैल फाइव तक लास्ट एग्जाम चले हैं और मैं अगर 2019 की बात कर लूं, जब मैंने बोर्ड्स दिया था ट्वेल्थ का, तो उस समय यार मेरा जो एग्जाम था वो 18 मार्च तक चला था और कॉमर्स वालों का वही मैक्स टू मैक्स 30 मार्च तक लास्ट एग्जाम गया था। And our result came on three में, ठीक है, थ्री में। अगर इधर से सात दिन आगे भी है यार तो कितना भी होगा तो पंद्रह मई के अंदर आपको रिजल्ट दिख रहा होगा। और इसकी तो भाई गारंटी हम लोग ले सकते हैं एट दिस पॉइंट, क्योंकि जिस हिसाब से हमें चीजें दिख रही हैं और जिस हिसाब से हम बातें कर रहे हैं अंदर में। आपको मैं बता दूं कि इसका result date आपको मई 2023 ही दिया गया है, बट कंपार्टमेंट वाले एग्जाम का जुलाई में आपका एग्जाम हो रहा होगा इस साल, जो कि पिछले साल अल्टीमेटली थोड़ा लेट हुआ था। एक और चीज बता दूं आपको कि ये जो रिजल्ट है आपको CBSE result dot N I C dot in पे ही दिखेंगे और इस बार इकतीस लाख बच्चों ने दिया है। तो ऐसा मत समझना कि भैया इकतीस लाख बच्चों ने पांच पांच सब्जेक्ट भी ऑन एन एवरेज दिया होगा भैया, तो ये तो कहते हैं ना कि डेढ़ करोड़ कॉपियां हो गई, डेढ़ करोड़ कॉपियां कैसे चेक होगी। तो CBSE have सफिशिएंट टीचर कि वो डेढ़ करोड़ कॉपीज भी चेक करा सकते हैं। उसकी चिंता तुम्हें नहीं करनी है भैया, तुमने एग्जाम फीस दे दी, तुमने एग्जाम दे दी, अब चिल मार के पीछे बैठो और आगे की सोचो। बट यार वीडियो में आगे जाने से पहले मैं आप सभी लोगों को बता देना चाहता हूं कि अगर आप लोग वही पर्टिकुलर करियर इंजीनियरिंग और मेडिकल वाली से आगे निकल के कुछ ऐसा करना चाहते हो जिसमें कि आप बहुत ज़्यादा अर्न भी कर पाओ और अल्टीमेटली आपका इस सोसाइटी में बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट हो, आप आगे जाके जज भी बन सकते हो, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि देयर इज अ कंपटीशन जिसको कहते हैं CLAT, जो कि लॉ के लिए होता है और इसमें कंपटीशन अभी काफ़ी कम है और इसको आप ईजिली क्रैक भी कर सकते हो क्योंकि इसका जो सिलेबस है वो बहुत ही बेसिक सा होता है जो कि आप चेक कर सकते हो। आपको मैं बता दूं कि लॉ एज अ करियर में काफी ऐसे लोग हैं जो एक एक दिन का, एक एक हियरिंग का 25-25 लाख रुपए फीस चार्ज करते हो और आप भी उनमें से एक हो सकते हो। अगर आप लॉ एज अ करियर देखते हो या आप लॉ में एक करियर बनाना चाहते हो तो राइट नाउ मैं आपको बता दूं कि पीडीएन 10 कोड यूज करके आपको 35% ऑफ मिल रहा है ऑन Unacademy CLAT Subscription. अगर आप अनअकैडमी में लॉ एग्जाम Subscription लोगे तो आपको 35% तक ऑफ मिल रहा है। और इसके साथ में बता दूं कि आप लोगों के CLAT 2024 के लिए किक स्टार्टर बैच लॉन्च हो चुका है। आपको मैं बता दूं ये स्पेशल क्लास का एक मेगा वीक है और इसके अलावा CLAT और अदर जितने भी एलएलबी एग्जाम है उसके ढेर सारे फ्री MOCKS आपके लिए ऑलरेडी अवेलेबल है ऑन द प्लेटफॉर्म। और आपको बता दूं कि आपके लिए CLAT 2025 के लिए एस लीगल बैच अप्रैल 6 से स्टार्ट हो चुका है आपके लिए। उसके अलावा द वॉरियर्स बैच CLAT 2024 के लिए अप्रैल 13 से स्टार्ट हो चुका है with our top most educators. And इसके अलावा बता दूं कि आप लोगों को कि CLAT के अलावा भी काफी सारे ऐसे एग्जाम होते हैं जो आप दे सकते हो, जिसमें से कि एक स्लैट होता है। और स्लैट की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो, आप लोगों में से कोई भी बच्चा स्लैट देने वाला है तो आपको मैं बता दूं कि इसकी पूरी की पूरी मॉक टेस्ट की सीरीज आपको मिलने वाली है, जिसमें कि आपको बिल्कुल फुल लेंथ MOCKS मिलेंगे। वो मिल रहा है आपको जस्ट 665 रुपीज पे। और इन सारे बैचेस और सारे ऑफर्स पे 35% का ऑफ अभी एप्लीकेबल है यूजिंग द कोड PDN10। इसको ऑफर को बिल्कुल भी मत छोड़ना, इससे बेटर ऑफर कुछ नहीं हो सकता। और CLAT का ना एक बार मॉक टेस्ट दे के देखो, तुमको रियलाइज हो जाएगा कि you are made for this career, you are made for law. ठीक है, एक बार जरूर ट्राई करना। और चलते हैं वीडियो में आगे। और मैं बता दूं आपको आगे जाते जाते कि जब भी आप अपने CBSE रिजल्ट को चेक करने के लिए जाओगे ना तो आपको दिखेगा 18 मिनट्स एगो। ठीक है, ये मैंने यहां पर स्पेशली इसलिए मेंशन किया क्योंकि जब भी मैं CBSE रिजल्ट से रिलेटेड कुछ भी आर्टिकल ढूंढता हूं या फिर मैं अगर आपके लिए वीडियो बनाने के लिए कोई भी आर्टिकल ढूंढता हूं जिससे कि थ्रू मैं आपके सामने एक वैलिड चीजें रख सकूं, क्योंकि यार एज ए नॉर्मल सिटीजन हम लोग क्या सोचेंगे, हम लोग उसी चीज पर डिपेंड करेंगे ना जो चीज हम लोग को एक्चुअली में बताएगी सही रियलिटी। तो हम लोग किस पे डिपेंड कर सकते हैं, न्यूज़ चैनल्स पे, न्यूज़ आर्टिकल्स पे। और जब हम लोग न्यूज़ चैनल्स और न्यूज़ आर्टिकल्स पे ही डिपेंड होते हैं और उनके साथ ही क्लिकबेट वाला फंक्शन चल रहा है तो हम लोग कुछ नहीं कर सकते, हम लोग मजबूर है। दैट्स वाई वो कंफ्यूजन क्लियर करने मैं यहाँ पर आया हूँ। तो ये जो है ये काफी अच्छे न्यूज आर्टिकल का है, ठीक है, वो आपको आगे दिख रहा होगा। तो इन्होंने यहां पर लिखा है 18 मिनट्स एगो और cbse boards result to be dot dot dot. ये तो भाई नहीं पढ़ाता, मतलब उतना ज्यादा नहीं लिख सकते इस वजह से।
अगर आप यहाँ पर देखोगे तो आप सिंपली देखोगे तो आपको दिखेगा go to the official website of CBSE result, ये ये ये, तो आपको लगेगा यार कि रिजल्ट तो आ गया है, आप तुरंत पैनिक हो जाओगे, तुरंत शॉक हो जाओगे। And when I click this link तो मेरे को ये दिखता है, ये वाला पेज आ जाता है डायरेक्ट, जिसमें कि लिखा हुआ है कि when will the CBSE 2000 result will be available. तो as per media reports the CBSE result are expected by next week. Next week बोले तो अगर मैं 18 मिनट अगो, ये बस आधे घंटे पहले का न्यूज मैं बता रहा हूं, आधे घंटे पहले 18 मिनट अगो करके दिखा रहा था, तो मैंने स्क्रीनशॉट लिया और इसमें लिखा हुआ है नेक्स्ट वीक। इसके हिसाब से यार अप्रैल के 30 से पहले रिजल्ट आ जाना चाहिए। तो अगर इन केस आ जाता है, जो कि मेरे को पता है कि बहुत कम चांसेस है, मतलब 1% चांसेस है अप्रैल 30 से पहले आने के, लेकिन इस हिसाब से सबसे पहली बात है यार कि एज पर मीडिया रिपोर्ट्स लोग लिख रहे हैं और वो खुद एक मीडिया चैनल है। अब ये आपको यहां पर आप इस वाले पैराग्राफ में ढूंढ सकते हो कि मैं किसकी आर्टिकल ये देख रहा हूं, ठीक है। इन्होंने यहां पर सिंपल डिस्क्लेमर डाल दिया इसके नीचे कि this content is authored by a third party, ठीक है, ये थर्ड पार्टी के द्वारा दिया गया है, तो इन केस अगर ऐसा नहीं आता है तो they don't take any guarantee of this, ठीक है। तो यहां से आपको एक क्लियरिटी ऐसे ही मिल गई कि वो कोई गारंटी नहीं ले रहे हैं कि नेक्स्ट वीक रिजल्ट आएगा, तो सिंपल सी बात है नहीं आएगा। कोई भी मीडिया रिपोर्ट, कोई भी मीडिया में यही हो रहा है एट दिस पॉइंट। लेकिन मैं तुम्हारी कंफ्यूजन को बहुत ही अच्छे तरीके से साफ साफ शब्दों में क्लियर करने के लिए आया हूं, क्योंकि मेरा यही काम है। मैंने तुमको अभी वेरियस आर्टिकल्स दिखा दिए न्यूज़ के और तुम लोग काफी ज्यादा कंफ्यूजन में होगे। साथ ही में अगर तुम नॉर्मली CBSE बोर्ड रिजल्ट भी देखोगे तो इनफैक्ट मेरे ही वीडियो आएंगे और बहुत सारे लोगों के वीडियो आएंगे जिसमें कि यार तुम लोगों को टाइटल में वही रहेगा, लेकिन अंदर में एक्चुअली में वो बात कर रहे होंगे लीनियंट चेकिंग की। आजकल लीनियंट चेकिंग और ये सब ट्रेंड में है। हालांकि हर दिन शाम के 4 बजे तुम इस चैनल पे आ जाना, डेली शाम के 4 बजे अभी से लगातार वीडियोस अपलोड होंगे जिसमें कि हम लोग आप लोगों के सारे डाउट जो आपके CBSE रिजल्ट से रिलेटेड है वो क्लियर कर रहे होंगे। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। और मैं आपको बता देता हूं कि आपके जो रिजल्ट्स हैं, आपके जो बोर्ड्स के रिजल्ट है वो आपको मई 15 से पहले देखने को मिल जाएंगे, ये गारंटेड है। वाई? क्योंकि यार मई 15 से पहले जो है रिजल्ट आना चाहिए, बिकॉज अगर आप मैं 5-6 साल के भी रिकॉर्ड चेक करूं, मैंने हर साल के मतलब कि लास्ट एग्जाम और result date को कंपेयर किया, हर बार जो है result max to max 45 days के गैप के अंदर आया है। तो 45 डेज जो है ना वो एक मैक्सिमम गैप है, कहता हूं ना मैक्सिमम गैप। जनरली जितने भी रिजल्ट्स मैंने देखे 45 डेज के अंदर रिलीज हुए हैं, unless until it was a Covid period और कोरोना पीरियड, उस समय तो ऑफकोर्स ही बात है यार चीजें अलग थी, but right now when it is very normal, तो वहां पर यार हमेशा देखा हूं जब नॉर्मल केसेस है तो 45 दिन के अंदर आया है और उस हिसाब से मई 15 के अंदर आपका रिजल्ट आना चाहिए। हालांकि अगर आपका रिजल्ट आ जाता है तो आपको पता है कि आपको क्या करना है, you just have to go to C B S E result dot N I C dot in और वहां से आप अपना रिजल्ट निकाल सकते हो। That is very very easy. और मैं आपको बता दूं यार कि अभी आप लोगों के पास बहुत सारे ऐप का अप्रोच आएगा, बहुत सारे लोग चीजें अब प्रमोट कर रहे होंगे कि ये वाले पर्टिकुलर पे जाके अपना रिजल्ट देख लेना या ये रख लो, इस पे सबसे पहले रिजल्ट आएगा। मैं आपको बता दूं सारे ऐप्स जो है वो आपको अल्टीमेटली रीडायरेक्ट करने वाले हैं C B S E result dot N I C dot in पे, मतलब उसमें बस लिंक होगा, आप ऐप के थ्रू जाओगे, इसी वजह से ऐप की एक कहते हैं ना प्रमोशन हो जाएगी, डाउनलोडिंग बढ़ जाएगी, समझ रहे हो, इंसेंटिव्स बन जाएंगे। बट रियलिटी यही है कि C B S E result dot N I C dot in पे अगर आप जाके डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर पा रहे हो, आप कहीं से भी जाओगे नहीं करोगे, क्योंकि अल्टीमेटली सारे पोर्टल्स वहीं आते हैं, ठीक है।
तो एक सिंपल सी चीज़ है, C B S E results dot N I C dot in को कहीं पर बुकमार्क करके रख लो अपने ब्राउजर में। जब भी रिजल्ट आता है तो हम लोग आपके लिए अनाउंस कर ही देंगे फास्टेस्ट वीडियो के साथ, और उस समय आपके साथ लाइव आपकी रिजल्ट भी चेक कर रहे होंगे, ठीक है। चलो all the best for your result. और यार रिजल्ट के टेंशन में मत रहो, आगे का सोचो, आगे की पढ़ाई पे लग जाओ, है ना। आपको ऑफर के बारे में मैंने बताई। तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, बाय बाय, टेक एंड पीस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वंदे मातरम।